हेलो दोस्तों, Brijraj Kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे वाटरमेलन यानी कि तरबूज की पुडिंग। सबसे पहले हम एक किलो मैंने यहाँ पर तरबूज लिया है, जिसको मैंने काट लिया। अब इसके सारे गूदों को हम निकाल लेंगे। यहाँ चम्मच की सहायता से सारे गूदों को मैं निकाल ले रही हूँ। तरबूज खाली हो चुका है। अब सारे गूदों को हम मिक्सी बाउल में डालेंगे और इसे हम बारीक पीस लेंगे। अब इसे हम छलनी की सहायता से छान लेंगे ताकि पीसे हुए जो बीज हैं एक्स्ट्रा निकल जाएँ। इसको चम्मच हिलाते रहेंगे और ये अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। एक्स्ट्रा जो इसको फेंक देंगे। अब एक कटोरी में हम दो चम्मच अरारोट पाउडर डालेंगे और इसे पानी डालकर मिक्स करके पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब कढ़ाई को रखेंगे गर्म होने के लिए। अब जिसमें हम तरबूज के जूस को डाल देंगे। कढ़ाई हमारी गर्म है, हाई फ्लेम पर रखेंगे। ऐसे हम मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे जब तरबूज के जूस में उबाल आने लगे, इसमें एक कटोरी चीनी डालेंगे हम। ऐसे पका लेते हैं पाँच से दस मिनट तक। जब दस मिनट, पंद्रह मिनट पक जाए जूस, तब इसमें हम डालेंगे अरारोट पाउडर का पेस्ट और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। पाँच मिनट के बाद ये अच्छी तरह से जमने लगेगा, इसलिए इसे फटाफट चलाइए। इसे हम लगातार चलाएँगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छी तरह से हलवा की तरह बनकर बिल्कुल तैयार हो जाए। अब इसे हम हाई फ्लेम पर ही पका लेंगे तब तक जब तक ये अच्छी तरह से गाढ़ा ना हो जाए। इसे लगातार चलाते रहिए। हमारा गाढ़ा हो चुका है, जिसे हम नीचे उतार देंगे गैस से। एक कटोरी में हम तेल चारों तरफ ग्रीस कर लेंगे और ये सारे पेस्ट को इसमें हम पलट देंगे, तरबूज के पेस्ट को। अब ये गर्म ही है, हल्का ठंडा हुआ है। सारे पेस्ट कटोरी में निकल चुके हैं हमारे। अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद देखिए ये अपने आप सेट हो जाएगा। देखिए हाथ में नहीं, उंगलियों में नहीं लग रहा है। फ्रिज से निकालने के बाद इसे रखिए और एक प्लेट उसके ऊपर रखिए, इसे हम पलट देंगे। अब कटोरी पर टैप करेंगे। देखिए इस तरह से हमारा Watermelon Pudding बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। यहाँ पर ऊपर से मैंने कड़ी पत्ता का सेट कर दिया सुंदर लगने के लिए। अब इसे हम चाकू की सहायता से कट करके दिखाते हैं। केक जैसे कटता है वैसे कट चुका है पुडिंग। अब इसे मैं निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही मज़ेदार है। तो जब बच्चों को बनाकर खिलाइए मज़ेदार पुडिंग।